बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिस्पेक्टेड व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। रिस्पेक्टेड व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में आपके साथ 100 मोस्ट इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक्स के एमसीक्यू शेयर करने जा रहा हूँ। गाइस ये इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हर एग्जाम के हवाले से ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैंने ऑलमोस्ट जो रिसेंटली वीडियो में आप लोगों के साथ टॉपिक्स शेयर किए थे हर टॉपिक्स को कवर किया हुआ है। मैं आपको टॉपिक्स भी दिखा देता हूँ कि किन किन टॉपिक्स में से मैंने ये M C Qs most hundred importants बनाए हैं। तो guys what is economics mean के इकोनॉमिक्स की हिस्ट्री से रिलेटेड जो जो ऑथर ने इनकी डेफिनेशन को बयान किया है, देन फर्दर टाइप से रिलेटेड, फिर डिमांड एनालिसिस आ जाता है, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड का टॉपिक आ जाता है, indifference curve, law of variables, cost curve, concepts of revenue, pricing method, State Bank of Pakistan, Pakistan की इकोनॉमी से रिलेटेड। तो गाइज ऑलमोस्ट मैंने हर टॉपिक को कवर किया हुआ है इन मोस्ट हंड्रेड एमसीक्यूज़ में। तो गाइज अगर आपको इकोनॉमिक्स का कुछ पता है तो फिर भी आप प्रैक्टिस के तौर पर मेरी वीडियो देख सकते हैं। अगर आपको कुछ भी नहीं पता तो गाइज फिर भी कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि मैंने हर एमसीक्यूज़ को साथ साथ ब्रीफली एक्सप्लेन भी किया हुआ है। तो इंशाल्लाह ये एग्जाम के हवाले से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो गाइज आज की इस वीडियो में आपके साथ हंड्रेड एमसीक्यूज़ में से आप जो फिफ्टी एमसीक्यूज़ है मीन के पार्ट वन आज की वीडियो में शेयर करूंगा, और दूसरा जो नेक्स्ट पार्ट है उसमें further fifty MCQs next second part में कुछ ही दिनों में अपलोड कर दूंगा। तो गाइज आपने कंप्लीट प्लेलिस्ट को वॉच करना है, इंशाल्लाह आपके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित होगी। So without any further delay let's begin. Guys आज की वीडियो का सबसे जो पहला क्वेश्चन है, who is the father of micro economics. Guys जैसा कि आप लोगों को बहुत सारे कैंडिडेट्स को पता होगा, इकोनॉमिक्स होता है, इकोनॉमिक्स की फर्दर आगे टाइप्स होती हैं माइक्रो और मैक्रो। मेन ये फर, दो टाइप्स होती हैं, माइक्रो और मैक्रो। हमने ये बताना है कि माइक्रोइकॉनॉमिक्स का फादर किसे कहा जाता है। तो गाइस इसका जो राइट आंसर हमारा बनता है, आपने इसको नोट डाउन कर लेना, एडम स्मिथ। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the father of macroeconomics. मैंने आपको जैसा कि बताया मेन जो टाइप्स हैं माइक्रो मैक्रो। तो गाइज macroeconomics का हमने अब फादर बताना है कि किसे कहा जाता है। तो गाइज इसका जो राइट आंसर हमारा बनता है John Keynes. Option B is the right answer. Next question है guys, goods produce to produce yet other good is called. तो गाइज ये बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है। तो जब भी हम एक गुड से मीन के बदले में गुड्स प्रोड्यूस करते हैं तो उसे क्या कहते हैं? तो guys option B capital. Option B is the right answer. बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है guys, the central role of market is to determine the. तो गाइज हमने ये बताना है कि सेंट्रल रोल मीन कि किसी भी मार्केट का जो सेंट्रल रोल है ना वो हम कैसे डिटरमाइन करते हैं। तो गाइज हम प्राइस ऑफ गुड्स से हम डिटरमाइन करते हैं। Option D is the right answer. तो ये भी आपने नोट डाउन कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the the branch of economics concerned with overall performance of the economy is known as. Guys देखें हमने इकोनॉमिक्स की वो ब्रांच बतानी है मिस जिसमें हमने ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात करते हैं इकोनॉमी। तो गाइज ये आपने नोट डाउन कर लेना है। जब भी overall performance of the economy का जिक्र आए तो गाइज उसे कहते हैं macroeconomics. तो guys option B is the right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है the branch of economics in which we deal with the behaviour of market, firms and household is known as. तो गाइज एक चीज़ और नोट कर लें, ये भी मीन के इकोनॉमिक्स की टाइप की एक डेफिनेशन है, जैसे मैंने आपको माइक्रो कहा है, मैक्रो कहा है। तो गाइस इसमें अब जिक्र हो रहा है मार्केट मीन के deal with the behaviour of market, firms and household. तो गाइस ये छोटे तबके की बात हो रही है। तो जब भी गाइस इंडिविजुअल्स की बात हो, जब भी एक फर्म्स की बात हो, तो गाइस हमेशा आपने याद रखना है कि microeconomics में उसे डील किया जाता है। जब ओवरऑल इकोनॉमी की बात की जाती है तो उसको हम मैक्रो में डील करते हैं, जैसे अभी जो लास्ट हमने क्वेश्चन में अभी आपके साथ वो एमसीक्यू शेयर किया है। तो गाइज ये आपने डेफिनेशन को अब आपको याद भी हो चुकी होंगी। जब भी मीन के इंडिविजुअल, जब भी किसी छोटी फर्म की बात होगी तो वो माइक्रो में आता है, और जब ओवरऑल इकोनॉमी की मिसाल के तौर पर जीडीपी हो गया, जीएनपी हो गया, ठीक है, इसके अलावा गाइज एम्प्लॉय एम्प्लॉयमेंट लेवल की बात होगी, बैलेंस ऑफ ट्रेड की बात होगी तो वो मैक्रो में होगा। और जब भी कंज्यूमर बिहेवियर हो गया, ठीक है, इसके अलावा छोटी फर्म्स हो गया, इंडस्ट्री लोकेशन हो गया, कंज्यूमर बिहेवियर, फैक्ट्री प्राइसिंग, जब भी इनका जिक्र होगा तो वो माइक्रो में होगा। तो ये आपने नोट डाउन कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है when too much money is chasing too few goods this situation is called. Guys question में ये पूछ रहा है कि जब वो कौन सी सिचुएशन होती है जब हमारे पास पैसे तो बहुत ज़्यादा होते हैं लेकिन हम बहुत ही कम गुड्स को परचेज़ कर सकते हैं। तो गाइज एब्सोल्युटली मीन कि आपको पता होगा कि इन्फ्लेशन कहते हैं, पैसा हमारे पास ज़्यादा होता है और चीज़ें हम कम परचेज़ कर सकते हैं तो वो इन्फ्लेशन ही कहलाता है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है चीप मनी मींस। गाइज आपने ये याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म्स इकोनॉमिक्स में यूज़ होती है। चीप मनी हमेशा लो रेट ऑफ इंटरेस्ट को कहा जाता है। Option A is the right answer. Next question है compare to the rich the poor save. Guys हमने ये बताना है कि रिच के मुकाबले में जो पुअर है वो मीन के उसकी कंडीशन बतानी है, वो क्या किस किस्म की मीन के उसके कंडीशन लागू होती है पुअर पर। तो गाइस इसका जो राइट आंसर हमारा बनता है a smaller part of their income, mean के उसके पास बहुत ही कम इनकम का जो सोर्स होता है ना वो उसको सेव कर सकता है। तो option C is the right answer. Guys ये आपने नोट डाउन कर लेना है। बहुत ही जो भी क्वेश्चन मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ना एग्जाम के हवाले से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एज इट इज़ भी पूछ सकते हैं या थोड़ा सा डिफरेंट एंगल के साथ आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the main contribution of Alfred Marshall is in the field of. Guys हमने ये बताना है कि अल्फ्रेड मार्शल की जो मेन कंट्रीब्यूशन है ना वो किस में है। तो गाइज ये भी आपने याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा बनता है थ्योरी ऑफ डिमांड में। Option D is the right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है principles of economics was written by. तो गाइस जो इकोनॉमिक के जो प्रिंसिपल है वो किसने मीन के रिटर्न किए थे, किसने लिखे थे? तो गाइस इसका जो राइट आंसर हमारा बनता है Alfred Marshall. Option B is the right answer. Next question है liquidity of preference theory was introduced by. तो guys liquidity of preference theory किसने इंट्रोड्यूस करवाई थी? तो हमने आपने ये ये नाम याद रखना है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा बनता है Lord Keynes. Option D is the right answer. Next question है time preference theory was developed by. तो गाइज ये मैंने थोड़े से हिस्ट्री से रिलेटेड क्वेश्चन बनाए हैं, तो आपने लाजमी इन क्वेश्चन को याद करना है। एज इट इज़ ऐसे भी पूछ सकते हैं या थोड़ा सा डिफरेंट एंगल के साथ और भी पूछ सकते हैं। तो मैंने इस वजह से जो छः सात इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं ना, तो मैंने कवर किए हुए हैं। तो गाइज टाइम प्रेफरेंस थ्योरी किसने मीन की डेवलप की थी? तो आपने ये याद रखना है Bohm Bawerk. Option D is the right answer. Next question है according to Robbins economic is a. तो गाइज हमने जो रॉबिन्स, वैसे तो इकोनॉमिक्स की बहुत सारे ऑथर्स ने डेफिनेशन लिखी है, तो गाइज आपने डेफिनेशंस भी याद रखनी है जो जो ऑथर की, मीन के अल्फ्रेड मार्शल की, रॉबिन्स की। हमने अब ये बताना है कि रॉबिन्स के मुताबिक इकोनॉमिक्स क्या है। तो गाइज इसका जो राइट आंसर हमारा बनता है science of scarcity. Option C is the right answer. Guys next question है हमारा if a person behave against the law of economics. तो अगर कोई पर्सन इकोनॉमिक्स के जो लॉज हैं उनके ख़िलाफ़ जाता है तो उन्हें कैसे मीन के डील किया जाएगा? तो इसका जो सबसे पहला ऑप्शन है he is condemned. Option B he made lose his respect for society from society. Guys ये आप करेक्ट कर लीजिएगा। Option C is punished, option D he is not punished. तो गाइज देखें इकोनॉमिक्स में कोई भी अगर रूल एंड रेगुलेशन को मीन के फॉलो नहीं करता तो इसका जो राइट आंसर हमारा बनता है he is not punished, mean कि उसको किसी किस्म की कोई सज़ा नहीं दी जाती। तो इसका जो राइट आंसर हमारा बनता है option D is the right answer. Next question है स्केर्सिटी इज़ आ। तो गाइज ये हमने स्केर्सिटी एक इंपॉर्टेंट टर्म है इकोनॉमिक्स में, तो मैंने इसको भी कवर किया हुआ है, तो इससे भी रिलेटेड क्वेश्चन पूछ सकता है। तो गाइज इसका जो राइट आंसर हमारा बनता है a relative term. Guys basically ये ऐसी टर्म है मीन कि जिसमें हमने time to time, place to pay place चलना होता है, तो रिलेटिव टर्म इसे कहा जाता है। तो option A is the right answer, ये भी आपने नोट डाउन कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है in the case of rare coin supply coins will be. Guys हमने ये बताना है कि जब हमारे पास क्वींस की मीन के सिक्कों की कमी हो जाती है तो सप्लाई जो क्वींस है विल बी सप्लाई पर क्या असर पड़ेगा। तो गाइस इसका जो राइट आंसर हमारा बनता है वो वर्टिकल। गाइस ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आपने याद रखना है जब भी क्वींस की कमी हो जाएगी तो जो सप्लाई है वो वर्टिकल अपने आप को शो करती है। तो option B is the right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है which one of the following is not a factor of production. Guys हमने इन चार ऑप्शन में से बताना है कि कौन सा फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन नहीं है। तो गाइज देखें लैंड भी है, लैंड से भी हम अपनी प्रोडक्शन ले सकते हैं, लेबर से भी ले सकते हैं, कैपिटल से भी ले सकते हैं। तो बैंक लोन है, ये फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन नहीं है, तो यही हमारा राइट आंसर हमारा बनता है। Option D is the right answer. Next question है the law of variable of proportion was first developed by. तो गाइज हमने बताना है कि लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन किसने डेवलप्ड किया था। तो गाइज ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी आपने नोट डाउन कर लेना है। प्रोफेसर मार्शल ने इसे डेवलप्ड किया था। Option C is the right answer. Guys next question है which one of the following cost can never become zero. Guys इन चार ऑप्शन में हमने बताना है कि वो कौन सी कॉस्ट है जो ज़ीरो नहीं हो सकती। तो गाइज ये कॉस्ट की आगे आगे मीन के चार ऑप्शन में टाइप्स दी हुई हैं। Average cost, guys average cost कहते हैं total cost over number of units of goods. Then total cost क्या होती है? टोटल कॉस्ट होती है fix cost plus variable cost. तो गाइज देखें अब ऑप्शन बी है फिक्स कॉस्ट। फिक्स कॉस्ट ऐसी होती है जो मीन के बियर करनी ही पड़ती है कंपनी को, चाहे कंपनी लॉस में जा रही हो मुनाफे में जा रही हो, ठीक है। तो ये ऐसी कॉस्ट होती है, फॉर एग्जांपल इलेक्ट्रिसिटी बिल हो गया, टेलीफोन का बिल हो गया, तो ये बियर करना ही पड़ता है किसी भी फर्म को। तो जो फिक्स कॉस्ट है वो ज़ीरो नहीं हो सकती। देन मार्जिनल कॉस्ट भी मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि क्या होती है। गाइस किसी भी मीन के एक एडिशनल यूनिट बनाने के लिए जो टोटल कॉस्ट पर चेंजिंग आती है, मीन के जो तब्दील तब्दीली आती है, तो वो कहलाती है मार्जिनल कॉस्ट। वेरिएबल कॉस्ट क्या होती है? वेरिएबल कॉस्ट ये होती है मीन के जब भी हम change the level of production कर देते हैं, मीन के जो वक्त के साथ साथ इसमें तब्दीली आती रहती है, तो ये वेरिएबल कॉस्ट कहलाती है। बाकी गाइस इसमें जो राइट आंसर हमारा बनता है वो है fix cost. Fix cost never become zero. Option B is the right answer. Next question है which of the following taxes is not collected by the central government. Guys हमने ये बताना है कि इनमें से कौन सा टैक्स है जो सेंट्रल गवर्नमेंट कलेक्ट नहीं करती। गाइज देखें इनकम टैक्स वो भी करती है सेंट्रल गवर्नमेंट, कस्टम टैक्स वो भी करती है, बाकी ये प्रोफेशनल टैक्स ये तो हमने कभी सुना ही नहीं, एक्साइज टैक्स ये भी करती है। तो गाइज इसका जो राइट आंसर हमारा बनता है प्रोफेशनल टैक्स। गाइज ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी आपने नोट डाउन कर लेना है। देन गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है the supply of agricultural product is generally as. तो गाइस हमने ये बताना है कि सप्लाई ऑफ एग्रीकल्चर प्रोडक्ट है वो जनरली क्या होती हैं। तो गाइस इसका जो राइट आंसर हमारा बनता है इनइलास्टिक। गाइस इलास्टिक और इनइलास्टिक ये बहुत ही मीन के बेसिक टर्म है, इकोनॉमिक्स में इनका इस्तेमाल होता है। गाइस इलास्टिक में बेसिकली इस्तेमाल इसका टर्म का ये मतलब होता है कि प्राइस और जो डिमांड का आपस में मीन के थोड़ा सा कनेक्शन होता है, मीन के एक दूसरे को चेंज मीन के एक दूसरे पर डिपेंडेंस करती है। बाकी जो इनइलास्टिक होता है इसका प्राइस और डिमांड के साथ कोई भी इतना असर नहीं होता। तो इसका ये मतलब होता है, मैं ब्रीफली आप लोगों को बता दिया है। तो guys option B is the right answer. Next question है when the total product rises at an increasing rate the. तो गाइस जब भी किसी भी प्रोडक्ट की मीन के प्राइस है वो राइस हो जाती है तो जो मार्जिनल प्रोडक्ट है उस पर क्या असर पड़ता है। तो गाइस इसका जो राइट आंसर हमारा बनता है मार्जिनल प्रोडक्ट भी राइस हो जाती है, मीन के इसमें आपस में पॉजिटिव रिलेशन होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, the definition of small scale industry in Pakistan is based on. तो गाइज हमने ये बताना है कि जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्री है ना पाकिस्तान में, वो किस पर मीन के उसकी बुनियाद क्या है। तो गाइस इसका जो राइट आंसर हमारा बनता है investment in machine and equipment. तो guys option B is the right answer. Guys आपने एक चीज़ और नोट कर लेनी है, स्मॉल स्केल इंडस्ट्री के लिए जो मीन के मैक्सिमम अमाउंट चाहिए ना वो एक करोड़ तक चाहिए। अगर एक करोड़ से एक रुपया भी बढ़ गया ना तो वो स्मॉल स्केल इंडस्ट्री में उसका इंक्लूड नहीं किया जाएगा। गाइस बेसिकली स्मॉल स्केल इंडस्ट्री का थोड़ा सा मैं आपको बता भी देता हूँ, इसका जो बेनिफिट होता है ना कि इसमें जो टैक्स की छूट है वो मुकम्मल तौर पर इसमें टैक्स की छूट दी जाती है, तो इसलिए स्मॉल स्केल इंडस्ट्री में थोड़ी सी रिक्वायरमेंट होती है। तो ये investment in machine and equipment पर होनी चाहिए। देन इसके अलावा आपने अमाउंट भी फिगर भी याद रखनी है कि एक करोड़ तक होनी चाहिए, एक करोड़ से अबव नहीं होनी चाहिए। इससे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। देन गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन है, economies of scale means reduction in. Guys basically सबसे पहले तो आप लोगों को इकोनॉमीज ऑफ स्केल की ये जो टर्म है इसका पता मतलब और पता होना चाहिए कि इसका मतलब क्या होता है। गाइज इकोनॉमीज का आपने इधर मतलब लेना है बचत, ऑफ स्केल मैं इसका बाद में बताता हूँ। Guys basically economies of scale ये चीज़ होती है कि जब भी कोई फर्म मीन के बल्क लेवल पर या ज़्यादा मिकदार में अपनी क्वांटिटी मीन के प्रोडक्शन करती है ना, तो गाइस जब भी बल्क क्वांटिटी में मीन के को अपना प्रोडक्शन करेगी तो गाइस उसकी जो पर यूनिट ऑफ कॉस्ट है ना वो कम होना शुरू हो जाती है। तो गाइस इसका ये मतलब होता है इकोनॉमीज़ ऑफ स्केल का। तो गाइस हमने यही बताना है कि इसकी मीन के पूछ रहा है कि इसका मतलब क्या होता है, रिडक्शन किस चीज़ में कमी होती है। तो गाइस इसका जो राइट आंसर हमारा बनता है यूनिट कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। तो गाइस जैसा मैंने आपको बताया है कि जब भी कोई फर्म एक बल्क क्वांटिटी में अपनी प्रोडक्शन करती है तो बल्क क्वांटिटी के साथ साथ उसकी जो पर यूनिट कॉस्ट है ना वो कम होना शुरू हो जाती है। तो option A is the right answer. Next question है, purchasing power parity theory is related with. तो गाइस जो परचेजिंग पावर पैरिटी थ्योरी है वो किससे रिलेट करती है, इन चार ऑप्शन में से हमने बताना है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा बनता है एक्सचेंज रेट। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, option D is the right answer. Next question है, when the price of a commodity falls we can accept. तो गाइस जब भी किसी कमोडिटी की प्राइस है वो फॉल करती है तो हम क्या कह सकते हैं, तो इसका जो डिमांड पर असर पड़ेगा, the demand for it to be increase. तो गाइज आपको पता होगा प्राइस और डिमांड का आपस में नेगेटिव रिलेशन होता है। जब भी प्राइस इंक्रीज हो जाती है तो डिमांड डिक्रीज, प्राइस इंक्रीज तो डिमांड डिक्रीज, प्राइस डिक्रीज और डिमांड इंक्रीज हो जाती है। मीन कि आपस का आपस में इनका इन्वर्स रिलेशन होता है। तो option D is the right answer. Next question है, which of the following sets belong to central taxes. Guys जैसा कि मैंने अभी रिसेंटली एक क्वेश्चन में बताया था कि सेंट्रल ड्यूटी का जो सेंट्रल गवर्नमेंट को कलेक्ट करती है टैक्स, तो गाइज आपने ये याद रखना है कि excise duty, custom duty and house tax भी सेंट्रल टैक्स में आ जाता है, मीन कि सेंट्रल गवर्नमेंट कलेक्ट करती है। तो ये आपने नोट डाउन करना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Option B is the right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है the most distinguished feature of oligo oligopoly. तो गाइस इसकी बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है इकोनॉमिक्स में ओलिगोपोलाई। तो इसका जो फ्यूचर क्या होता है, तो इसका जो राइट आंसर हमारा बनता है इंटरडिपेंडेंस। तो गाइस ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है, इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो मैंने इसको भी मीन के पूछा है, मीन के क्वेश्चन इस पर बना दिया है। तो option B is the right answer. Next question है law of demand implies that where there is excess demand for a commodity then. तो हमने ये बताना है कि जब भी किसी भी लॉ ऑफ डिमांड कब इम्प्लाई होता है, जब भी डिमांड एक्सेस में हो जाए फॉर अ कमोडिटी, देन उसका प्राइस पर क्या असर पड़ेगा, तो price of the commodity rise हो जाएगी। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, option C is the right answer. Next question है in the context of the stock market IPO stands for. तो गाइज हमने आईपीओ का एब्रीवेशन बताना है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा बनता है इनिशियल पब्लिक ऑफर, इस option C is the right answer. Next question है poverty is less developed country is largely due to. तो गाइज जो गुर्बत है, मीन के जो, जो गुर्बत की जो वजह है, मीन के लेस डेवलप्ड कंट्री में उसकी वजह क्या है बेसिकली, तो इसकी जो मेन वजह है income inequality, option B is the right answer. तो गाइज ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपने इनको भी नोट डाउन कर लेना है। गाइज मैंने जितने भी क्वेश्चन आपके साथ शेयर कर रहा हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नहायत एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आपने हर क्वेश्चन को अगर मैं कहूँ कि रट्टा लगा लेना है तो इसमें कोई बुरा नहीं होगा, क्योंकि ये बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चन मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है discrimination in public sector is called. तो गाइज हमने ये बताना है कि पब्लिक सेक्टर में डिस्क्रिमिनेशन क्या कहलाती है, तो इसका जो राइट आंसर हमारा बनता है privatisation, option D is the right answer. Guys next question है an individual's actual standard of living can be assessed by. Guys जब भी हम इंडिविजुअल तौर पर किसी का भी लिविंग स्टैंडर्ड को मीन कि किस तरीके से असेस्ड कर सकते हैं, तो गाइज इसका आपको पता चल ही चुका होगा इन चार ऑप्शन में, पर कैपिटा इनकम से हम असेस्ड कर सकते हैं किसी भी इंडिविजुअल का लिविंग स्टैंडर्ड। तो option C is the right answer. Next question है when there is an official change in the exchange rate of domestic currency then it is called. जब भी ऑफिशियल चेंज आती है मीन के exchange rate of domestic currency में, तो वो कहला क्या कहलाता है, तो इसका जो राइट आंसर हमारा बनता है revolution is the right answer. Next question है inflation redistributes income and wealth in favour of. तो इसका जो ऑप्शन है option A pensioners, option B poor, option C middle class, option D rich. तो इसका जो राइट आंसर हमारा बनता है वो है rich, option D is the right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, the break even point is where. Break even point वो कहाँ होता है? तो गाइज़ ये आपने याद रखना है, इसको रट्टा लगा लेना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है, तो आपने इसको लाजमी अपने माइंड में जहन नशीन रख के जाना है पेपर देने जब आपने। तो इसका जो राइट आंसर हमारा बनता है total revenue equal to total cost जब हो जाती है तो ब्रेक इवन पॉइंट अकर होता है। Option C is the right answer. Next question है, the total value of goods and services produced in a country during a given period. तो गाइज ये आपने याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जब भी total value of goods and services produce कर की जाती हैं एक मुल्क में एक गिवन टाइम के मुताबिक, तो वो क्या कहलाता है? तो वो नेशनल इनकम कहलाता है। Option B is the right answer. तो गाइज आप जितने भी ये क्वेश्चन में आ रहे हैं ना, ये macroeconomics से रिलेटेड क्वेश्चन मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is not a function of the central bank in an economy. तो गाइज हमने ये बताना है इन चार ऑप्शन में कि कौन सा सेंट्रल बैंक का मीन के सेंट्रल बैंक का इकोनॉमी में रोल नहीं है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा बनता है controlling government spending. Option C is the right answer. Next question है, per capita income is equal to. तो गाइज ये आपने याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Per capita income is equal to किसके इक्वल होती है? National income and total population of country. Option A is the right answer. Next question है, a favourable balance of trade of a country implies that. तो जब भी किसी कंट्री का फेवरेबल बैलेंस होता है ट्रेडिंग के लिए, वो कब होता है? तो गाइज देखें इसमें जो राइट आंसर हमारा बनता है जब exports are greater than imports, mean के जब एक्सपोर्ट्स ज़्यादा हो जाएं और इंपोर्ट्स कम हो जाएं तो वो अपनी कंट्री के लिए बैलेंस ऑफ ट्रेड फेवरेबल करार दी जाती है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा बनता है option B. Guys next question है, in a capitalistic economy the prices are determined by. तो गाइस ये कंट्री के इकोनॉमी, कंट्री के कैपिटल की इकोनॉमी की बात हो रही है, तो हमने ये बताना है कि जब भी इकोनॉमी कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी में the prices are determined, prices को कैसे डिटरमाइन किया जाता है। तो गाइज़ ये बहुत सारे कैंडिडेट्स को इनका आंसर पता होगा, demand and supply के अकॉर्डिंग प्राइस को डिटरमाइन किया जाता है। Option A is the right answer. Next question है, toothpaste is a product sold under. तो गाइज़ इसका जो राइट आंसर हमारा बनता है वो है मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में सोल्ड किया जाता है टूथपेस्ट को। गाइज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आपने इसको भी नोट डाउन कर लेना है।
गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है, in a period of inflation and price rise the supply of money. जब भी इन्फ्लेशन में प्राइस राइज हो जाती है तो सप्लाई पर उसका क्या असर पड़ेगा? सेम हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है या नन ऑफ द दीज। तो इन चार ऑप्शन में जो हमारा राइट आंसर हमारा बनता है इंक्रीज हो जाती है। तो इसका जो राइट आंसर हमारा बनता है option B is the right answer. Next question है guys, fix cost is known as. Fix cost को हम दूसरे किस नाम से जानते हैं? Option A special cost, option B direct cost, option C prime cost, option D overhead cost. तो इसको जो हम अदर नाम से जानते हैं वो है special cost. Option A is the right answer. Next question है, in the long run equilibrium a competitive earn. तो हमने ये बताना है option A super normal profit mean के अर्न करता है profit equal to other firms, option C normal profit, option D no profit. तो इसका जो राइट आंसर हमारा बनता है, जब भी लॉन्ग रन इक्विलिब्रियम हो जाता है तो कॉम्पिटिटिव है वो नॉर्मल प्रॉफिट अर्न करता है। Option C is the right answer. Next question है, प्रोडक्शन फंक्शन रिलेट्स। गाइस हमने प्रोडक्शन फंक्शन बताना है किससे रिलेट करता है इन चार ऑप्शन में से। Option A cost of output, option B cost of input, option C wages of profit, option D input to output. तो इसका जो राइट आंसर हमारा बनता है input to output. Next question है, according to the classical system saving is the function of. तो गाइस सेविंग क्या है, मीन के एक फंक्शन है, वो किसका फंक्शन है, इनकम का। तो इसका जो राइट आंसर हमारा बनता है option A is the right answer. Next question है, कमर्शलाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर इंप्लाइज। तो गाइस जो कमर्शलाइजेशन है वो एग्रीकल्चर में इंप्लाइज होता है, किस पर होता है? तो इसका जो राइट आंसर हमारा बनता है production of crops for sale. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस, आपने इसको भी नोट डाउन कर लेना है। तो गाइस ये थे मोस्ट इंपॉर्टेंट 100 MCQs का पहला पार्ट, जिसमें मैंने आपके साथ 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन शेयर कर दिए हैं। तो गाइस इंशाल्लाह जो पार्ट टू है मैं कुछ ही दिनों में आपके साथ लाजमी शेयर कर दूंगा। तो गाइस आखिर पर यही कि अगर आपको मेरी वीडियो से थोड़ी बहुत भी इकोनॉमिक्स से रिलेटेड मीन के नॉलेज मिला है ना, तो गाइस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। आखिर पर यही कि अल्लाह आपको आपके हर नेक मकसद में कामयाब फरमाए। बाई को दीजिए इजाज़त। Thank you for watching, take care, अल्लाह हाफिज़।